नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में, दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे ये जो मार्केट में तेज़ी चल रही है ये कब तक और चलेगी, क्या यहाँ पे हमें थोड़ा सा अलर्ट होना पड़ेगा क्योंकि ऑलरेडी मार्केट काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेच हो चुका है, तो क्या यहाँ से कोई गिरावट आ सकती है या फिर निफ्टी 20,500 की तरफ बढ़ेगा, इस चीज़ को हमें समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले देख लेते हैं ग्लोबल मार्केट। ग्लोबल मार्केट में काफ़ी अच्छा बुल रन चल रहा है। इवन नैस्डैक ने थोड़ा सा हॉल्ट किया है बट डाउ जोन्स कंटिन्यू अपने लाइफ टाइम हाई की तरफ बढ़ रहा है। अब कह सकते हैं ऑलरेडी 36,000 के आसपास ये कामकाज कर रहा है और अगर हम लाइफ टाइम हाई देखें तो अराउंड 36,990 का है, यानी 37,000 पे एक नया लाइफ टाइम हिट हो सकता है। बट एक चीज़ ध्यान में रखिएगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि अगर आप ओवरऑल प्राइस एक्शन वाइज बात करोगे तो एक ब्रेकआउट तो आता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि आप देखो यहाँ से ये फॉल हुआ था, फिर उसने पुल बैक दिखाया, फिर आपका ये फॉल हुआ और फिर ये पुल बैक और फिर ये फॉल और फिर ये पुल बैक के साथ इसने ऑलमोस्ट कह सकते हैं कि ये एक ब्रेकआउट देने की कोशिश करी है। तो ये तो अच्छी चीज़ है कि यहाँ पे ब्रेकआउट आ रहा है, बट ऑलरेडी अगर देखा जाए तो लोअर हैंड से काफ़ी अच्छा चल चुका है, तो थोड़ा सा आप अलर्ट रहिएगा। ये धीरे धीरे thirty six thousand, thirty seven thousand की तरफ बढ़ेगा, बट थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे बीच में आती रहेगी, उसमें आपको थोड़ा सा बच के रहना है, ठीक है। नैस्डैक देखोगे तो नैस्डैक अब हॉल्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है आपको, यहाँ पे देखने को मिलेगा कि यहाँ से एक मोमेंटम हुआ था, उसके बाद ये हॉल्ट कर गया। यहाँ पे अगर आप देखो 1 2 3 4 5 6 7 8 ट्रेडिंग सेशन तो ये एक ही रेंज के अंदर कामकाज कर रहा है। जब ब्रेकआउट आएगा तब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि अराउंड 16,700 16,800 तक जाएगा, ठीक है। बट ऑलरेडी इस महीने की बात करें तो करीब 11% चल चुका है, तो कह सकते हैं कि ऑलरेडी काफ़ी हद तक एक अच्छा खासा यहाँ पे प्राइस मूव हो चुका है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं अपने मार्केट की। तो अगर अपने मार्केट में चलें तो ऑप्शन चेन डाटा देखते हैं तो दिसंबर है, जाहिर सी बात है, तो दिसंबर में ये पहला दिन था हमारे पास। इसमें मैं मंथली सीरीज़ देखता हूँ, 28 दिसंबर की जो पोजीशन है उसमें क्या चेंजेस हो रहा है। तो 28 दिसंबर के हिसाब से हमें क्या चीज़ दिख रही है, तो देखो यहाँ पे क्या है, अगर आप थोड़ा सा गौर करोगे तो यहाँ पे देखने को मिलेगा, देखो 20,000 की जो कॉल है वहाँ पे करीब 22 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, पुट पे 41 लाख का ओपन इंटरेस्ट है और 20,200 की जो पुट है वहाँ पे 19 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। कॉल साइड पे भी देखोगे तो करीब 16 लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। हायर साइड पे देखा जाए तो 20,500 की जो कॉल है वहाँ पे करीब करीब 20 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इसका मतलब क्या है, अगर इन सारे फिगर में देखा जाए तो 20,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल है जहाँ पे 40 लाख का 41 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, यानी पुट राइटर एक्सपेक्ट कर रहे हैं यहाँ पे कि मार्केट ऊपर जा सकता है। बट ऊपर के लेवल पे अगर देखा जाए तो सिर्फ 20,500 पे करीब करीब 10 लाख का ओपन इंटरेस्ट बना है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो इस पर्टिकुलर मंथ में आपके लिए जो इम्पोर्टेंट लेवल होगा वो 20,000 का होगा। 20,000 के नीचे जाओगे तो ही प्रॉब्लम है, बीस हज़ार के ऊपर कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये मैंने क्यों बताया, क्योंकि ये इस मंथ में आप समझ के चलिए बीस हज़ार के ऊपर आप पॉजिटिव हो, बीस हज़ार के नीचे गए नेगेटिव हो गए, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं सा-, सात दिसंबर वाली एक्सपायरी पे, ठीक है। तो इसमें आपको देखने को मिलेगा बीस हज़ार तीन सौ की पे आपको दिखेगा करीब फोर्टी नाइन लाख का ओपन इंटरेस्ट है, पुट पे भी करीब करीब थर्टी लाख का ओपन इंटरेस्ट बन रहा है। ऊपर की तरफ पुट राइटर्स नहीं है अभी फ़िलहाल, तो बीस हज़ार तीन सौ इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर क्रॉस करेंगे तो हम बीस चार सौ की तरफ बढ़ सकते हैं। फ़िलहाल ये बीस तीन सौ हमारे लिए एक रेजिस्टेंस का काम करेगा, ठीक है। बीस दो सौ आपके लिए एक मेक और ब्रेक लेवल है इस पर्टिकुलर सीरीज़ में, इसके नीचे गए तो आप फिर अराउंड बीस हज़ार पचास तक ईजिली गिर सकते हो, ये पॉइंट ध्यान में ज़रूर रखना, ठीक है। अब यहाँ पे चलते हैं निफ्टी के चार्ट पे। अब निफ्टी के चार्ट पे आपको एक पॉइंट ध्यान में रखना है कि निफ्टी के चार्ट पे आप देखोगे तो जब भी मार्केट नया लाइफ टाइम हाई की तरफ जाता है, जैसे कि यहाँ पे इसने हाई हिट किया तो आपको यहाँ पे एक शार्प सेलिंग देखने को मिली, फिर पुल बैक हुआ और फिर एक शार्प सेलिंग के साथ मार्केट नीचे आ गया था, ठीक है। अगर आप और पीछे चलते हो, यहाँ पे और पीछे जाते हो तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये आपका लाइफ टाइम हाई था, ठीक है। ये स्विंग था, इस स्विंग के पास मार्केट जैसे ही गया शार्प सेलिंग में कन्वर्ट हो गया। फिर इसने इस स्विंग को क्रॉस करने की कोशिश करी थी यहाँ पे, यहाँ से ये दोबारा से शार्प सेलिंग में कन्वर्ट हो गया था और फिर इसने हिम्मत करके इसको क्रॉस किया। क्रॉस करने के साथ थोड़ा सा मोमेंटम यहाँ पे बना था, उसके बाद ये दोबारा से नीचे की तरफ ये मूव कर गया, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको ये ध्यान में रखना है कि लाइफ टाइम हिट होने के बाद थोड़ी सी शार्प प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है। मैं ये नहीं बोल रहा कि Monday को ही आ जाएगी, बट कभी भी आ सकती है, तो थोड़ा सा उसके लिए आप थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ऑलरेडी अगर आप देखोगे तो मार्केट काफ़ी हद तक एक अच्छा खासा स्ट्रेच हो चुका है यहाँ से, क्योंकि यहाँ से ऑलमोस्ट अगर देखा जाए तो करीब करीब अगर हम उन्नीस हज़ार आठ सौ से भी देखें तो करीब साढ़े चार सौ पॉइंट या पाँच सौ पॉइंट का एक ऑलरेडी यहाँ पे निफ्टी चल चुका है। तो यहाँ से थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, तो उसके लिए आप थोड़ा सा अलर्ट रहिएगा, ठीक है। प्रॉफिट बुकिंग में हो सकता है शार्प सेलिंग भी आ जाए, ठीक है। तो थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। ऊपर मार्केट धीरे धीरे ही जाएगा, तो कॉल साइड पे अगर आप प्ले करने की कोशिश कर रहे हो तो थोड़ा सा स्टॉप लॉस लगा के ही करिएगा, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब शॉर्टर टाइम फ्रेम में अगर आप देखोगे तो फिफ्टीन मिनट टाइम फ्रेम में अगर आपके पास देखने को है तो यहाँ पे देखो ये गैप क्रिएटेड है, ठीक है, ठीक है। तो अराउंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हो कि अगर आप इस बीस हज़ार दो सौ पचास के नीचे ट्रेड करना स्टार्ट किए तो पहला टारगेट आपके पास ये ही बन के आएगा, और इसके नीचे आप फिसले तो फिर आप इस लो तक जा सकते हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे मार्केट ने क्या है मल्टीपल गैप्स बना रखे हैं, आप हर लेवल पे गैप ही है, क्योंकि गैप अप गैप अप में ही मार्केट ऊपर आया है। अगर देखा जाए तो उन्नीस हज़ार से जो निफ्टी ऊपर आया है उसमें मैक्सिमम डेज ये क्या है गैप अप में ही ऊपर चला है। अगर आप देखोगे तो देखो यहाँ पे गैप अप मतलब ऑन स्क्रीन रनर अप सिर्फ ये इस ये एक कैंडल थी जो ऑन स्क्रीन वाली थी और ये एक कैंडल है और ये एक कैंडल है जो ऑन स्क्रीन वाली है। बाकी सारी gap up, gap down, gap up, gap down, इस सिचुएशन के साथ मार्केट ऊपर आया है। तो मल्टीपल गैप्स ये क्रिएटेड किए हुए हैं इसने। तो ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि गैप मार्केट के लिए थोड़े से ख़तरनाक होते हैं, ठीक है। तो आपको फोकस क्या करना है, अगर आप तेज़ी करना चाहते हो तो जाहिर सी बात है तेज़ी में रह सकते हो। स्टॉप लॉस आपके लिए मैं बता दूं तो यहाँ पे देखो सिंपल सी चीज़, एक चीज़ ध्यान में रखिए, आप ऑप्शन बायर हो, ठीक है, और ऑप्शन सेलर नहीं हो। अगर आप ऑप्शन बायर हो तो आपको मोमेंटम चाहिए। मोमेंटम मीन्स जहाँ से मार्केट तेज़ी से ऊपर जा सके या तेज़ी से नीचे आ सके, वो ट्रेड आपको फाइंड आउट करनी है। आप बहुत सारे लोग बोलते हैं अरे आप मार्केट तो तेज़ी में, आप शॉर्ट के लिए बोलते हो, शॉर्ट के लिए बोलते हो। भाई मेरा शॉर्ट का व्यू मुश्किल से 15 मिनट के लिए है या आधे घंटे के लिए है बस। मार्केट ओवरऑल पॉजिटिव है, लेकिन पॉजिटिव साइड पे ये जा कहाँ रहा है आप देखो ना, ये कितना धीरे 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 जा रहा है। इसमें कॉल के प्रीमियम क्या जंप होंगे। मेरे को चाहिए कि भैया दस रुपये का ऑप्शन मेरा पचास रुपये जाए, जैसे कि कल गया था, कल मैंने पुट ली सात रुपये की, साढ़े सात रुपये की पुट ली थी, विद इन ना टेन मिनट्स में फोर्टी का हाई बना के आ चुकी थी और थर्टी टू पे मैंने उसको प्रॉफिट बुक किया, ठीक है। मेरे को ये चाहिए। ऊपर की साइड में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे मैं बताऊँ, इस पूरे मोमेंटम में मैंने बीस हज़ार दो सौ की कॉल बाय कर रखी थी तीन रुपये की, जो ओवरऑल पूरे दिन भर में उसने पता है कितने का हाई बनाया था, नाइनटीन रुपीज़ का हाई बनाया था, वो भी एंड ऑफ द डे जाके। मतलब इतना परेशान किया था कि वो लिटरली बारह तेरह के आसपास तक भी रो रो के गई थी, ठीक है ना। तो हम ऑप्शन बायर हैं, ऑप्शन बायर के नज़रिए से आपको मार्केट को देखना है कि मार्केट कहाँ से एक ऊपर की तरफ फास्ट मूवमेंट दे सकता है, कहाँ से ये नीचे की तरफ फास्ट मूवमेंट दे सकता है। आपको ये पॉइंट पकड़ना है। अगर आप ये पॉइंट पकड़ना सीख गए तो आपको अपने आप प्रॉफिट मिलना आ जाएगा। ऑप्शन सेलर के लिए बहुत एडवांटेज होता है, क्योंकि जाहिर सी बात है ऑप्शन सेलर के फेवर में टाइम डिके है, मार्केट की जो वॉलेटिलिटी है वो उसके फेवर में जाती है, क्योंकि मार्केट हमेशा ऐसे स्पीड से नहीं जाता। अगर ये स्पीड से गया है, साइडवेज भी चला गया थोड़ा सा, सारा प्रीमियम डिके हो जाएगा, आउट ऑफ द मनी का ऑप्शन वहीं पहुंच जाएगा जितना वो भागा था। तो आप एज अ ऑप्शन बायर मुश्किल से पंद्रह मिनट आधे घंटे के लिए पोजीशन बनाने आए हो, उसमें आपको ये पकड़ना है कि कहाँ पे ऊपर तेज़ी से मूव आ सकता है, कहाँ पे नीचे मूव आ सकता है। बस आपको ये आपका काम है, इसको फॉलो करना है, ठीक है। तो सिंपल सी चीज़ है, ये एक रेंज बनी है, इस रेंज के ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे हम ट्रेड प्लान करेंगे। इसके नीचे जाता है तो हो सकता है शार्पली ये अराउंड इस लेवल तक चला जाए, तो करीब करीब साठ सत्तर पॉइंट यहाँ पे मिल सकते हैं। तो इस साठ सत्तर पॉइंट में एक अच्छा प्रीमियम जंप कर सकता है। ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो भाई ऊपर की तरफ मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मैंने बताया ना मैं ऑप्शन बायर हूँ, तो मेरे लिए मोमेंटम चाहिए। मोमेंटम मेरे को नीचे की तरफ ही दिख सकता है, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी मार्केट स्ट्रेच हो चुका है। थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग इस तरीके की आ सकती है, तो नीचे की तरफ ही आएगी प्रॉफिट बुकिंग। ऊपर मार्केट जाता है तो अच्छी बात है भाई, क्योंकि ओवरऑल तेज़ी के लिए मेरे पास स्टॉक्स पड़े हुए हैं, निफ्टी आपके म्यूचुअल फंड्स पड़े हुए हैं, तो वो सारी तेज़ी को उसी उन्हीं के थ्रू मैं कैप्चर करता हूँ। ऑप्शन बायर के थ्रू मेरे को जब मोमेंटम दिखेगा तभी मैं यहाँ पे प्ले आउट करूँगा, ठीक है।
बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं। अब देखो बैंक निफ्टी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है? क्योंकि 45,000 के ऊपर ये डिसाइड करेगा क्या निफ्टी 20,500 जाएगा या नहीं जाएगा। अगर यहाँ से एक दो दिन के अंदर ही इसको क्रॉस कर लेता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं क्रॉस कर पाता है तो फिर चांसेस वेरी हाई कि ये दोबारा से अराउंड 44,000 तक आ सकता है। ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है। और ऐसा नहीं है 44,000 बहुत बड़ा लेवल है, ईजी लेवल है, क्योंकि आप कल भी देख सकते हो, कल भी इसने लो जो बनाया था अराउंड चवालीस हज़ार दो सौ का बनाया था, तो इसको आने में कोई ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। और बैंक निफ्टी के लिए देखा जाए तो बहुत फास्टली गिरता है और फास्टली चढ़ता है, तो ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा। तो अगले एक दो दिन में अगर ये इसको क्रॉस कर जाता है तो, तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं क्रॉस कर पाता है तो एक प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे आ सकती है, थोड़ी बहुत तो आ सकती है, अराउंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 500-600 पॉइंट की। मैं ये नहीं बोल रहा गिर जाएगा, थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे आ सकती है, ये पॉइंट ध्यान में रखिएगा। इसने भी एक पर्टिकुलर रेंज के अंदर कंसोलिडेशन किया है, तो आप उस पर ज़रूर फोकस करिएगा, ठीक है। ये आपकी रेंज थी, इस रेंज को इसने नीचे की साइड ब्रेकडाउन दिया, but end of the day है, बट क्लोजिंग इसके ऊपर की है, तो ऐसे कुछ ब्रेकडाउन हम इसको मान नहीं सकते। तो ध्यान रखिएगा कि ये एक पर्टिकुलर मोमेंट हुआ है, तो थोड़ा सा मार्केट अराउंड ध्यान रखिए, 44,750 के नीचे ये दोबारा से वीक हो सकता है। तो 44,750 के नीचे जाता है तो आप एक बार सेल करके काम कर सकते हो। 44,750 के ऊपर ट्रेड करता रहता है तो पॉजिटिव है, आप पॉजिटिव प्ले कर सकते हो। ये पॉइंट आपको क्लियरली ध्यान रखना है, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन मैंने ऑलरेडी आपको बता दी है। करंटली भी देखोगे तो इंडेक्सेस फ्यूचर्स में डाउ फ्यूचर करीब 43 पॉइंट ऊपर है, नैस्डैक फ्यूचर करीब 9 पॉइंट है, यूरोपियन मार्केट में भी करीब आधा आधा परसेंट की यहाँ पे तेज़ी है। तो ग्लोबली एक मस्त रैली चल रही है। अगर आप इस रैली को प्ले करना चाहते हो तो सबसे अच्छा है या तो निफ्टी फ्यूचर लॉन्ग रखो या फिर म्यूचुअल फंड्स में या स्टॉक के थ्रू इन्वेस्टमेंट करो। ऑप्शन बाइंग के थ्रू आप इसको प्ले नहीं कर पाओगे, क्योंकि ऑप्शन बाइंग के लिए आपको मोमेंटम नहीं मिलेगा, गैप अप खुलेगा, साइडवेज चला जाएगा। अगर फ्लैट भी खुलता है तो वॉलेटिलिटी इतनी क्रिएट करेगा कि आपको स्टॉप लॉस टेकर हो जाएंगे, तो आप उसके थ्रू इसको तेज़ी को प्ले नहीं कर सकते। तो तेज़ी हमेशा प्ले करी जाती है, या तो निफ्टी फ्यूचर लॉन्ग कर लो या फिर इन्वेस्टमेंट कर लो या फिर म्यूचुअल फंड खरीद लो, उसके थ्रू आप तेज़ी को प्ले कर सकते हो। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो एज अ ऑप्शन बायर जब मार्केट गिरता है तो फास्ट गिरता है, तो इस कंडीशन में पैसे बहुत ज़्यादा बनते हैं। मतलब ओवर जो रहता है ना, एक ही अगर 10 का 30 जा रहा है, लॉन्ग साइड पे 10 का 30 जा रहा है सेम पॉइंट में, अगर ये गिरता है तो 10 का 50 जाएगा, ठीक है, 60 भी जा सकता है। तो थोड़ा सा क्या होता है कि जो सेलिंग साइड होती है वो थोड़ी सी ऑप्शन बायर के लिए काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि आप ध्यान में रखना ऑप्शन बायर अगर आप सेलिंग साइड को पकड़ना सीख गए तो आपको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉफिट हमेशा मिलेगा, ध्यान रखना। बाइंग साइड पे एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रॉफिट नहीं बनता, क्योंकि बाइंग में क्या होता है, market gap up gap up gap up gap up करके चलता चला जाता है, हाथ में आता नहीं है। ये पॉइंट आप क्लियरली ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।